तो लास्ट टाइम पर हम लोगों ने जो बात करी थी कि किसी भी कंडक्टर के बारे में जो भी सारी जानकारी हम मतलब निकाल सकते हैं, जो भी कर सकते हैं, उसको एक आ, अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड में रखें तो उसके अंदर कैविटी अगर हम बनाएं और उसमें चार्ज रख दें तो उसको प्रोटेक्टेड कर सकते हैं। अगर बाहर से कोई हम चार्ज भी रख दें, इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ भी कर दें, तो इस तरह की सारी बातें। और फैराडे केज की थोड़ी थोड़ी बात करी थी, इसी को हम इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग बोल रहे थे। आज उसी में आगे बढ़ते हुए हम लोग कुछ एनर्जी की चर्चा करेंगे, interaction energy. अगर हम लोग अभी तक जो बात कर रहे थे पोटेंशियल एनर्जी की, लाइक दो हमारे पास चार्जेस हैं, एक क्यू वन एक क्यू टू, तो उनके बीच की जो पोटेंशियल एनर्जी निकल करके आई थी that was K Q one Q two by R, है ना। अब उसी में आगे अगर अपन दो स्फीयर्स दिए गए हों तो उनके बीच की जो interaction energy होती है उसको किस तरह से निकालते हैं, ये हमारा अगला टास्क है, है ना। तो interaction energy between two spheres, ठीक है। तो मान लो सबसे पहले सबसे पहले मान लो हमारे पास एक ये स्फीयर है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जब भी interaction energy की अपन बात कर रहे हैं तो इसका मतलब है total potential energy of that particular system, अर्थात उस पूरे सिस्टम को बनाने में जितना भी वर्क डन लगा है वो सारा का सारा वर्क डन उसमें पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो गया है। ठीक भाई, कोई दिक्कत नहीं, मजा आया। देखो आगे, मान लो ये एक हमारे पास स्फीयर था, ठीक, दूसरा स्फीयर ये मान लिया हमने। अब इनका जो नेचर है वो सेम भी हो सकता है, अलग अलग भी हो सकता है। मान लो ये हमारा मान लो कंडक्टिंग स्फीयर है, ठीक है, सॉलिड कंडक्टिंग, चलो सॉलिड कंडक्टिंग, और ये मान लो आपका solid not non conducting S N C, ठीक, सी एन सी नहीं एस एन सी, ठीक। तो ये आपका सॉलिड है, ठीक है, आ, इसको हॉलो कर लेते हैं, चलो कुछ अलग करते हैं, ठीक है ना, ये वाला हॉलो है ताकि एक सॉलिड एक हॉलो करते हैं। इसकी रेडियस मान ली हम लोगों ने आर, ठीक, इसकी मान ली, या इसकी मान लो आर वन, इसकी मान लो are to, और इन दोनों के सेंटर्स के बीच की डिस्टेंस आप मान लो डी, ठीक है। सपोज that मैंने बोला कि इस पहले वाले स्फीयर पर जो चार्ज है that is Q one, और इस दूसरे वाले स्फीयर पर जो टोटल चार्ज है that is Q two. तो आपसे बोला गया find the interaction energy between these two spheres. एक हमारा सॉल, जो सॉलिड नॉन कंडक्टिंग स्फीयर है, दूसरा Hollow conducting स्फीयर है, ठीक भाई, कोई दिक्कत नहीं। तो आपको करना क्या है, याद करो मैंने इन दोनों की आपको पोटेंशियल सॉलिड ही मान लेते हैं, ज़्यादा अच्छा रहेगा, वैसे कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं, ठीक है, दोनों में आंसर तो सेम ही आता था, ठीक है। जो याद है ना Hollow conducting solid conducting और Hollow non conducting, इन तीनों के केस में जो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला आया था वो क्या था, K Q square by two R. याद है? क्यू की जगह इसमें क्या करना है, क्यू वन, और आर की जगह आर वन। ये किसकी एनर्जी है, you one, यानी पहले वाले की पहले वाले की पोटेंशियल एनर्जी। ठीक भाई, दूसरा वाला स्फीयर, दूसरे वाला स्फीयर जो है वो सॉलिड नॉन conducting स्फीयर है। इसके लिए याद करो मैंने जो पोटेंशियल एनर्जी बताई थी वो अंदर भी थी बाहर भी थी, क्योंकि चार्ज पूरे में डिस्ट्रीब्यूटेड था, यानी याद है three by five K Q square by R. ठीक, you to क्या आया था हमारे पास, three by five K Q square by R two, Q two, three by five K Q two square by R two. ये हो गई इनकी इंडिविजुअल पोटेंशियल एनर्जी। अब इन दोनों के बीच की interaction energy, ठीक है ना, मतलब इन दोनों को एज अ चार्ज मानो और उन दोनों चार्जेस को सिस्टम मान करके, ठीक है ना, कंप्लीट सिस्टम मान करके पोटेंशियल एनर्जी लिख दो। तो जो अब you three लिखेंगे तो इन दोनों के बीच की जो पोटेंशियल एनर्जी लिखेंगे वो हमारी होगी एज अ चार्ज मान के इनको, ठीक है ना। ये क्यू वन चार्ज तो यानी K Q one Q two by distance के तीन चार्जेस के बीच की डी। तो टोटल जो पोटेंशियल एनर्जी निकल करके आएगी you total, you total वो निकल करके आएगी U one plus U two plus U three. कोई दिक्कत? पक्का? ठीक, रख दो सारे values, K Q one square by R one, sorry two R one plus K Q two square by sorry three by five K Q two square by R two, दिख रहा ना? ठीक, प्लस प्लस तीसरी वाली K Q one Q two by by D. अब बोलो कोई दिक्कत इसमें? बता रहा हूँ, ठीक है ना। अगर कोई दिक्कत हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना, ठीक है। चलो, तो Electrostatics के फेज़ का अब ये लास्ट सेगमेंट जो बचा हुआ है आपका conducting plates, ठीक है ना। इसका मतलब ये है कि Electrostatics का जो पर्टिकुलर पोर्शन है ये इस सेगमेंट से ख़त्म हो जाएगा, ठीक। तो conducting plates में हम किस तरह से चर्चा करते हैं, देखो ध्यान से, क्या चीज़ conducting plates, यार मेरी राइटिंग अच्छी होती जा रही है है ना। Conducting plates तारीफ अपनी करनी चाहिए कभी कभी। Conducting plates से हम सब सबसे पहले क्या करते हैं, देखो ध्यान से, मान लो ये हमारी कंडक्टिंग प्लेट है, ठीक है। कंडक्टिंग प्लेट का मतलब एक सतह इस तरह से होगी, इस तरह, मतलब पूरी एक प्लेट होगी ना इस तरह, जिस तरह से हाथ है। तो एक बात हम लोगों ने ये बात करी है कि जब भी किसी कंडक्टर को अपन चार्ज देते हैं, मान लो उसको हमने क्यू चार्ज दिया, ठीक है, तो वो जो चार्ज है वो उसकी सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाता है। मान लिया कि इसकी जो थिकनेस है ये इतनी नहीं है कि इस पर कुछ खास चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड हो, तो इसको लगभग हम नेग्लिजिबल मान लेते हैं। तो जो सारा का सारा चार्ज है वो इन दोनों सरफेसेस पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत है यहाँ तक? ठीक। कितना कितना डिस्ट्रीब्यूट होगा, तो क्या दोनों की दोनों सरफेसेस सिमेट्रिक है? बिल्कुल, हम ऐसा मान के चल रहे हैं कि दोनों की दोनों सरफेसेस सिमेट्रिक है, तो इस पर भी आ जाएगा क्यू बाई टू और इस पर भी आ जाएगा क्यू बाई टू, ठीक। अगली चीज़ हम लोग याद करो, हम लोगों ने जो infinite sheet non conducting sheet पढ़ी थी, उस नॉन कंडक्टिंग शीट के पे जब हम लोगों ने चार्ज डिस्ट्रीब्यूट किया था तो उसके पास में जो इलेक्ट्रिक फील्ड आया था that was sigma by two epsilon naught, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसमें जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड का कैलकुलेशन करते हैं, देखो ध्यान से, मान लो यहाँ पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना, मान लो ये पॉइंट कोई ए पॉइंट है, इस ए पॉइंट पर जब अपन इलेक्ट्रिक फील्ड लिखेंगे तो देखो ध्यान से, इस ये एक प्लेट मान लो, इसकी वजह से यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड लिख दो, ये एक प्लेट मान लो और इसकी वजह से यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड लिख लो, क्या दोनों की वजह से डायरेक्शन जो है along the along the x axis है, ठीक है ना, इसकी वजह से भी डायरेक्शन किधर आएगी, इस तरफ को, दोनों को जोड़ दो। तो इस पर जब इलेक्ट्रिक फील्ड लिखेंगे तो क्या आएगा, इस चार्ज डेंसिटी जो है उसको हमने सिग्मा मान लिया, तो sigma by two epsilon naught plus sigma by two epsilon naught, तो टोटल कितना आ गया, सिग्मा बाई एप्सिलॉन not, ठीक है। तो ये जो हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड आ गया ये है हमारा सिग्मा बाई एप्सिलॉन not बाहर किसी कंडक्टिंग प्लेट के, ठीक है ना। मान लो हमने बोल दिया कि अंदर कि, किसी पॉइंट पे निकालना है, तो अंदर किसी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने के लिए मानो बी पर अगर हम बात करें तो बी पर इलेक्ट्रिक फील्ड जब हम कैलकुलेट करेंगे तो वो ध्यान से देखो, इस वाली प्लेट के लिए इधर और इस वाली प्लेट के लिए इधर, इसका मतलब है कि E sigma by two epsilon naught minus sigma by two epsilon naught is equal to zero, अर्थात किसी भी कंडक्टिंग प्लेट के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, जीरो। ये तो बात अपन पहले से जानते हैं, किसी कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है, जीरो। इसको यहाँ से भी समझ लिया हमने, ठीक है, चलो कोई दिक्कत नहीं। अब इसका हेल्प कर, इसकी जो हेल्प है उससे हम किसी दो conducting plates के लिए हम लोग चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन समझेंगे कि अगर हम दो plates पास पास रख दें और उस पर अगर हम चार्ज डालें तो वो किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड होगा। ये आपको हेल्प करेगा कैपेसिटर को समझने में, ठीक है ना। तो पहले इसको उतारो फटाक से। अब मान लो कि हमारे पास दो conducting plates हैं, ठीक, मान लो इस पे हम लोगों ने कुछ चार्ज दिया और इस पे भी कुछ चार्ज दिया। मान लो इस पे चार्ज दिया क्यू वन और इस पे चार्ज दिया क्यू टू, ठीक है। इस क्यू वन का कुछ भाग इस वाली सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, इधर वाली पे, और कुछ भाग इधर पे। तो मान लो इधर डिस्ट्रीब्यूट हुआ that is small Q one, और जो इधर डिस्ट्रीब्यूट हुआ that is small Q two. इस कैपिटल क्यू टू का इस पे जो कुछ भाग डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा that is Q three, और इधर जो भाग डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा that is Q four. कोई दिक्कत नहीं आता। मान लो दोनों पॉजिटिव चार्ज थे तो हमने पॉजिटिव चार्जेस दोनों पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिए, कोई दिक्कत? ठीक। अब एक बात हम ये जानते हैं कि किसी भी कंडक्टर के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकल करके आती है that is zero, that is zero. इसका मतलब है अगर हम लोग अगर हम लोग इस भाग में इसके जो अंदर वाला पार्ट है यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करें और उसको ज़ीरो के बराबर कर दें तो कुछ हमें मदद यहाँ से मिलने की संभावना है। चलो लिखते हैं। मान लो इसके अंदर किसी पॉइंट पर हम इलेक्ट्रिक फील्ड लिख रहे हैं, तो इसके अंदर किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड लिखने का मतलब क्या है कि जो क्यू वन की, देखो इस पॉइंट पर क्यू वन की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगी, इस तरफ को, क्यू टू की वजह से उस तरफ को, क्यू थ्री की वजह से उस तरफ को, क्यू फोर की वजह से उस तरफ को। ये बात समझ आ रही है ना, क्यू वन की वजह से इस तरफ क्यों, क्योंकि क्यू वन उधर है उसकी वजह से इधर आएगा, ठीक है। तो यानी इधर की इलेक्ट्रिक फील्ड बराबर उधर की इलेक्ट्रिक फील्ड लिख देंगे, तो क्यू वन की वजह से कितना आएगा, देखो फॉर्मूला क्या था, सिग्मा बाई एप्सा सॉरी हाँ, जब भी हम कंडक्टर के लिए लिखते हैं तो मान लो हमने लिखा सिग्मा बाई एप्सिलॉन not, ठीक है, सिग्मा बाई एप्सिलॉन not या sigma by two epsilon naught जब अगर हमने लिखा, ठीक है, तो ये भी तो डिपेंड करेगा ना हम किसकी वजह से लिख रहे हैं, तो चार्ज भी तो हमें लिखना पड़ेगा। अगर हम चार्ज की वजह से लिखें, सिग्मा को चार्ज में हम कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, क्यू वन बाई उसका हमने एरिया मान लिया A two A epsilon naught, तो हम इस फॉर्म में लिखेंगे, सिग्मा के फॉर्म में नहीं लिखेंगे, हम चार्ज की बात कर रहे हैं यहाँ पे, चार्ज डेंसिटी की नहीं। तो लिख लो चार्ज के फॉर्म में क्या आ जाएगा, Q one by two A epsilon naught इधर की तरफ, तो इधर वाले सारे लिख लो, is equal to Q one by two A epsilon naught, sorry Q two by two A epsilon naught plus Q three by two A epsilon naught plus Q four by two A epsilon naught. Correct है, कुछ कट रहा है, क्या बचा, Q one is equal to Q two plus Q three plus Q four. इसको डाल दो इक्वेशन नंबर वन, ठीक। सिमिलरली अगर हम लोग इस वाली, मान लो इसमें ये हम लोगों ने लिखा था, मान लो पॉइंट ए था और ये इसके अंदर एक पॉइंट मान लेते हैं बी, तो ये हम लोगों ने लिखा था एट ए, ठीक है, ये हम लोगों ने लिखा था एट ए। अब अगर अपन एट बी लिखें, कहाँ पर, एट बी, तो एट बी के लिए सिमिलर हम लोग एक्सप्रेशन लिख सकते हैं यहाँ से। क्यों? क्योंकि यहाँ पे Q one, Q two, Q three इनकी वजह से होगा इधर और क्यू फोर की वजह से होगा इधर, लेकिन होगा तो नेट जीरो, यानी क्यू वन, इसी को देख के लिख रहे हैं, ठीक है ना, एक एक तरफ वाले हम लोग एक साथ लिख देंगे, Q one plus Q two plus Q three is equal to Q four, यहाँ से लिख सकते हैं। इसको डाल दो इक्वेशन नंबर टू। जो मेन चीज़ हम लोगों ने किया वो क्या किया कि क्यू वन को दो भागों में बांटा है, Q one is equal to Q one plus Q two. भाई क्यू वन जो हमने पोर किया तो किस किस पे किस में बटा, क्यू वन और क्यू टू में। और जब क्यू टू हमने बांटा, जब हमने क्यू टू बांटा तो किस में बांटा, क्यू थ्री और क्यू फोर में। इसको डाल दो इक्वेशन नंबर थर्ड और इसको डाल दो इक्वेशन नंबर फोर। करेक्ट है, कोई दिक्कत है यहाँ तक? अब एक काम करो कि हम लोग इनको सॉल्व करेंगे और देखो चार इक्वेशन चार वेरिएबल, चारों को सॉल्व करके हमें Q one, Q two, Q three और क्यू फोर की वैल्यूज़ निकालनी है। तो सॉल्व करने का जो सिंपल तरीका बन सकता है वो ये बन सकता है, एक काम करो कि टू में से टू और वन को जोड़ो आपस में, देखो क्या बनता है। अगर टू और वन को आपस में अगर जोड़ेंगे अपन तो हमारे पास आ जाएगा, थोड़ा सा लिख लेते हैं इसको, Q one plus Q two plus Q three और इधर है बचा क्यू वन, जुड़ गया, उधर क्या जुड़ रहा है is equal to Q four plus Q two plus Q three plus Q four, correct है। कुछ कटा यहाँ से, क्यू वन से नहीं, सॉरी क्यू वन नहीं, क्यू टू से क्यू टू कटा, क्यू थ्री से क्यू थ्री कटा, यहाँ आ गया two Q one is equal to two Q four, यानी क्यू वन की वैल्यू किसके बराबर आ गई, क्यू फोर की, ठीक है। और आप वन से टू को घटा दो, वन से जब टू को घटाओगे तो कितना आ जाएगा, देखो ध्यान से, या टू से वन को घटा दो, कोई दिक्कत थोड़ी है, टू से वन को घटा दो तो आ जाएगा हमारे पास Q one plus Q two plus Q three minus Q one is equal to Q four minus Q two minus Q three minus Q four, correct है। देखो ध्यान से क्या कटा, यहाँ से आपके पास कटेगा क्यू वन माइनस का है, ये माइनस का है, ये क्यू टू माइनस प्लस का है, है ना। तो कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है क्या, क्यू टू कुछ गड़बड़ किया क्या, टू माइनस वन किया है अगर, तो उल्टा लिख दिया मैंने शायद, ये प्लस का है, है ना, Q one plus Q two plus Q three minus Q one, Q one से क्यू वन कैंसिल आउट हो गया यहाँ पर, और ये क्यू फोर से क्यू फोर कैंसिल आउट हो गया, हो तो गया, ठीक है। और एक काम करो, क्यू टू को उठा के इस तरफ ले आओ तो ये हो जाएगा टू क्यू टू, और क्यू थ्री को उठा के उस तरफ ले चलो तो हो जाएगा माइनस का टू क्यू थ्री, यानी टू से टू कैंसिल आउट हो गया, आ गया Q two is equal to minus Q three. एक ये चीज़ बनी और एक ये चीज़ बनी, यानी Q one is equal to Q four और Q two is equal to minus Q three है। अब इन दोनों को उठा करके थ्री और फोर में लगा दो आकर के, ठीक है। जब थ्री और फोर में रखोगे तो क्या आ जाएगा, देखो क्यू वन की जगह पर क्यू फोर रखो, क्यू वन की जगह पर क्यू फोर रखो और क्यू टू की जगह पर क्यू थ्री रखो, करके देखते हैं। देखो क्यू वन कहाँ गया, हाँ ये रहा। तो क्यू वन की वैल्यू यहाँ से कितनी बनेगी, ये हमारी बनेगी Q two plus Q four, ठीक है। और क्यू टू की जगह पर क्या रखना है हमको, सॉरी क्यू थ्री की जगह पर क्या रखना है हमको, माइनस क्यू टू कर दो यहाँ पर, तो क्या आ जाएगा Q two is equal to Q three की जगह पर minus Q two plus Q four, correct है। दोनों को जोड़ो, क्यू टू से क्यू टू कैंसिल आउट हो गया, क्यू फोर की वैल्यू क्या आ गई, क्यू फोर की यहाँ से वैल्यू आ गई हमारे पास Q one plus Q two बटा दो। इंपॉर्टेंट रिजल्ट क्या आया, क्यू फोर की वैल्यू आ गई हमारे पास Q one plus Q two upon two. अब यहाँ से एक एक वैल्यू निकालते जाओ, इसका मतलब क्या है, क्यू वन की भी यही वैल्यू होगी, तो इसको अलग जगह लिख लिख लेते हैं। क्या आ जाएगा यहाँ से क्यू वन की भी, I hope यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा, तो एक काम करते हैं ज़रा सी जगह बनाते हैं और इसको इधर लिख लेते हैं, ठीक है ना। तो ये आ गई हमारे पास Q one is equal to Q four is equal to, ये वैल्यू लिख दो Q one plus Q two by two, ठीक है। ये वैल्यू आ गई किसकी, क्यू वन और क्यू फोर की, क्यू वन और क्यू फोर की, ठीक। और क्यू थ्री की, क्यू टू और क्यू थ्री की वैल्यू कहाँ से निकालोगे, अब एक काम करो, यहाँ पे जो किया था ना, क्यू वन की जगह पे क्या रखा था, Q two plus Q four, इसको भी निकालो यहाँ से, देखो ध्यान से क्या आ जाएगा। अब इसमें क्यू वन और क्यू फोर था, तो अब एक काम करो, इसमें हमें निकालने की किसकी वैल्यू है, क्यू टू की। अच्छा भाई, तो यहाँ पे हमने क्या किया था, क्यू टू रख दिया था, किसकी जगह पर, क्यू वन। अच्छा ये कुछ गड़बड़ हो गया था क्या, क्यू वन की जगह पर मैंने रखा Q two plus Q two four, अच्छा सही है ये, ठीक है। और यहाँ पे ये किया मैंने, तो एक काम करो, क्यू थ्री की जगह पर नहीं नहीं क्यू फोर की जगह पर क्यू वन रख दो, है ना, रख के देख लेते हैं यहाँ क्या आ जाएगा। क्यू वन की जगह पर आ जाएगा हमारे पास, क्यू वन की जगह पर आप क्यू फोर कर दो, अगर नहीं रखो, क्यू टू की जगह पर आप Q one plus Q two की जगह पर आप माइनस क्यू थ्री रख दो, माइनस क्यू थ्री, और क्यू टू की जगह पर ये लिख दो, यहाँ पर आपके पास है क्यू थ्री, क्यू थ्री को क्यू थ्री बना लेने दो, नहीं क्यू थ्री को क्यू थ्री मत बना लेने दो, क्यू फोर की जगह पर क्यू वन कर दो, ठीक है, और क्यू थ्री को क्यू थ्री बना लेने दो, अब बन जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा बस चार इक्वेशंस को सॉल्व करके कैलकुलेशन और कुछ भी नहीं है, ठीक है। दोनों को माइनस कर दो, दोनों को अगर माइनस करेंगे तो आ जाएगा Q one minus Q two, और इधर हो जाएगा जब इसको माइनस करेंगे तो ये माइनस हो जाएगा दोनों, तो क्यू वन से क्यू वन कट जाएगा, ये आ जाएगा माइनस का टू क्यू थ्री, यानी क्यू थ्री की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, Q two minus Q one upon two, और क्यू क्यू टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, क्यू वन क्यू भी इसका माइनस कर दो, minus Q two upon two, बस ये बन गया। I hope आपको दिख रहा हो, ठीक है। बस थोड़ी सी लंबी कैलकुलेशन थी और कुछ भी नहीं था, लास्ट था, मैंने सोचा थोड़ा सा परेशान करके छोड़ा जाए, है ना, थोड़ा सा कैलकुलेशन में उलझाया जाए। अब कैलकुलेशन खुद से भी कर सकते हो। देखो चार इक्वेशन थे ना आपके पास, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, इन दोनों, पहले इन दोनों को हम लोगों ने जोड़ दिया, ठीक है, फिर इन दोनों से जोड़ा तो एक इक्वेशन बनी, फिर इन दोनों को जब घटाया तो एक इक्वेशन बनी, उन दोनों का यूज़ हम लोगों ने इस थर्ड और फोर्थ इक्वेशन में करके आंसर्स निकाल दिए। अब रिजल्ट जो निकला उसको एक बार लिख लेते हैं, ठीक है, रिजल्ट जो निकला उसको एक बार लिख लेते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पहले इसको आप उतार लो एक बार अच्छे से, स्क्रीनशॉट वगैरह ले लो। देखो ध्यान से रिजल्ट क्या बना हमारे पास कि एक ये प्लेट है और एक ये प्लेट है, हम लोगों ने इस पर क्यू वन चार्ज डाला और इस पर क्यू टू चार्ज डाला, यहाँ पे क्यू वन बटा, यहाँ पे क्यू टू आया, यहाँ पे क्यू थ्री आया, यहाँ पे क्यू फोर आया। Q one is equal to Q four आया और उसकी वैल्यू किसके बराबर आई, Q one plus Q two by two के, ठीक है, और Q two is equal to minus Q three आया, ठीक है। क्यू टू की वैल्यू आ गई हमारे पास Q one minus sorry Q हाँ Q one minus Q two by two, और इसकी वैल्यू आ गई हमारे पास Q two minus Q one by two, ठीक है। मतलब क्या हुआ कि अगर मान लो हमारे पास दो plates हैं, इसको हम एग्जांपल समझ लेते हैं। मान लो हमने यहाँ पर चार्ज डाला टू क्यू और यहाँ पर चार्ज डाला क्यू, ये मान लो यहाँ पर भी चार्ज डाल दिया हम लोगों ने फोर क्यू, ठीक है। तो अब देखो ध्यान से, यहाँ पर क्यू वन और यहाँ पर क्यू फोर होता है, उसकी वैल्यूज आपस में बराबर होनी है। इसका मतलब इन दोनों को जोड़ो, चार दो छः, छः का आधा तीन, यानी थ्री क्यू यहाँ पर आएगा और थ्री क्यू यहाँ पर आएगा। अब करना क्या है कि जो क्यू टू है उसको किसके बराबर करना है, Q one minus Q two by two के। इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, कैसे भाई, टू क्यू डाला था, अगर यहाँ पे थ्री क्यू आ गया तो एक्स्ट्रा एक क्यू आ गया, इसका मतलब यहाँ पे माइनस क्यू होगा। आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, फॉर्मूले से भी कर सकते हो। फॉर्मूला है Q one minus Q two, यानी two Q minus four Q यानी minus two Q upon two by two, यानी टू से टू कैंसिल हो गया, माइनस क्यू बचा, माइनस क्यू यहाँ तो प्लस क्यू यहाँ, दोनों आपस में अपोजिट होते हैं। इस तरह से आपको चार्ज बांटना है। कैपेसिटर में बड़ा काम आने वाला है, चार्ज को बांटना कैपेसिटर में बड़ा काम आने वाला है, ठीक है। तो इसी उदाहरण के साथ में, इसी एग्जाम्पल के साथ में आप, आप कई भी एग्जाम्पल कर सकते हैं, ठीक है ना। अब अपने Electrostatics के सफ़र को अपन यहीं पे ख़त्म करते हैं, ठीक है। तो I hope इस जो पूरे Electrostatics का सीरीज़ था वो आपको पसंद आया होगा, ठीक है। और अभी काम बाकी है इसमें, मैग्नेटिज्म भी बाकी है, बाकी कैपेसिटर वगैरह भी चीज़ें काफ़ी बाकी हैं, उसको अपन धीरे धीरे कवर करते रहेंगे। तो आज की क्लास में इतना ही रखते हैं, अब अगली चीज़ों के लिए थोड़ा सा इंतज़ार कर लेना, ठीक है। चलो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you so much, bye.